नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel glance academy पे। आज की इस वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे क्लास सिक्स NCERT history की पुस्तक से टॉप 25 एमसीक्यूज़। इससे संबंधित और भी पार्ट हमारे चैनल पे जो है कि अपलोड कर दिए गए हैं। आप अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके प्लीज़ जो है कि प्लेलिस्ट में जाके विजिट करें, वहां से हमारे टेस्ट पेपर को देख सकते हैं जो आपके यूपीएससी, स्टेट पीसीएस, साथ ही साथ रीट 2021, सी टेट और यूपी टेट के एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सीरीज चलाई जा रही है ये। चलिए हम शुरू करते हैं अपने पहले प्रश्न से। निम्नलिखित में से किन स्थानों पर अशोक के शिलालेख प्राप्त हुए हैं? कंधार, ब्रह्मगिरी, जौगढ़, गिरनार, लुम्बिनी। तो इसका सही जवाब हो जाएगा डी 1 2 3 4 5, यानी कि सभी जगहों से जो है कि अशोक के शिलालेख हमें प्राप्त हुए हैं। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। कर और नजराना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सही कथन की पहचान कीजिए। कर अनियमित ढंग से एकत्र किए जाते थे, नजराना राज्य द्वारा नियमित रूप से लिया जाता था। तो इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, न तो पहला सही है न ही दूसरा, क्योंकि जस्ट अपोजिट लिखा गया है। कर जो होता था नियमित रूप से लिया जाता था, जबकि नजराना अनियमित ढंग से एकत्र किया जाता था। ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट लिखे गए हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। मौर्य प्रशासन से जुड़े निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और कौन सा कथन सही है उसकी पहचान कीजिए। मौर्य प्रशासन के छोटे क्षेत्र या प्रांतों पर तक्षशिला या उज्जैन जैसी प्रांतीय राजधानियों से शासन किया जाता था। मौर्य शासक आवागमन के लिए महत्वपूर्ण मार्गों और नदियों पर नियंत्रण रखने का प्रयास करते थे। प्रदेशों में रहने वाले लोग मौर्य अधिकारियों को नजराना या भेंट दिया करते थे। तो तीनों ही स्टेटमेंट यहाँ पे सही है, पहला, दूसरा और तीसरा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। चंद्रगुप्त के दरबार में पश्चिम एशिया के यूनानी राजा सेल्यूकस निकेटर का राजदूत आया था, उसका क्या नाम था? तो ए ऑप्शन सही हो जाएगा मेगस्थनीज। और मेगस्थनीज की जो प्रसिद्ध पुस्तक है जहां से हमें मौर्य साम्राज्य की जानकारी मिलती है, तो उसकी प्रसिद्ध पुस्तक का नाम है इंडिका। और उसने भारतीय समाज को सात वर्गों में इसमें बांटा था, सात वर्गों में बांटा था, जिसमें एक वर्ग दार्शनिक होता है, एक किसान वर्ग होता है। तो इस तरीके से उसने सात वर्गों में जो है कि बांटा था। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। मेगस्थनीज ने भारत में जो कुछ देखा उसका विवरण दिया। सम्राट के विषय में उनके विवरण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और कौन सा कथन सही है इसके बारे में हम बात करेंगे। सम्राट के जनता को सामने आने के अवसरों पर शोभा यात्रा के रूप में जश्न होता था। उनके अंगरक्षक सोने व चांदी से सजे हथियारों पर सवार रहते थे। कुछ अंगरक्षक पेड़ों को लेकर चलते थे। राजा सामान्यतः हथियारबंद महिलाओं से घिरे होते थे। तो ये तीनों ही ऑप्शन सही हो जाएंगे। अगले प्रश्न की ओर चलें।
मौर्य साम्राज्य के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। उज्जैन उत्तर पश्चिम की तरफ आवागमन के मार्ग में था। आधुनिक पाकिस्तान और अफगानिस्तान के इलाके मौर्य साम्राज्य के अंदर थे। मौर्य साम्राज्य के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य के विचार अर्थशास्त्र में लिखे गए थे। इसका सही जवाब हो जाएगा बी ऑप्शन, केवल दो। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। कलिंग युद्ध में जनहानि से दुखी होकर अशोक ने धम्म का पालन करने एवं दूसरों को इसकी शिक्षा देने का निश्चय किया था। धम्म के संदर्भ में विचार कीजिए और कौन सा सही विचार है उसकी पहचान कीजिए। अशोक का मानना था कि धम्म के माध्यम से लोगों का दिल जीतना बलपूर्वक विजय पाने से ज़्यादा अच्छा होता है। वह चाहता था कि उसके बाद उसके बेटे और पोते भी युद्ध न करें, बल्कि इसके बदले वे धम्म में की अभिवृद्धि में अपने योगदान को दें। तो ये दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं, इसलिए सी ऑप्शन इसका हो जाएगा। और कलिंग युद्ध की अगर हम बात करेंगे तो कलिंग युद्ध जो कि उड़ीसा में हुआ था, उसके तेरहवें शिलालेख में इसकी चर्चा दी जाती है और जिसमें बताया जाता है कि उसके पश्चात उसने बहुत पछतावा व्यक्त किया, जिसके बाद उसने युद्ध करना ही छोड़ दिया। अगले प्रश्न की ओर चलें। अशोक ने जगह जगह जाकर लोगों को शिक्षा देने के लिए अधिकारियों की नियुक्ति की। इन अधिकारियों को निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता था? धम्माधिकारी, धम्म गुरु, धम्म महामात्य या धम्म अमात्य। तो सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, धम्म महामात्य। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। धम्म के प्रचार के लिए अशोक ने जिन साधनों का प्रयोग किया उन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अशोक ने अपने संदेश कई स्थानों पर शिलाओं और स्तंभों पर खुदवाए, यह भी सही है। उसने अधिकारियों को आदेश दिया कि वे राजा के संदेशों को उन लोगों को पढ़कर सुनाएं जो खुद पढ़ नहीं सकते थे, यह भी सही है। अशोक ने धम्म के विचारों को प्रसारित करने के लिए सीरिया, मिस्र, ग्रीस, श्रीलंका में भी भेजा, दूत भेजे थे। खुद अपने बेटे और बेटी महेंद्र और संगमित्रा को भी जो है कि भेजा था भारत से बाहर बौद्ध धर्म का प्रचार करने के लिए। तो यहाँ पे तीनों ही स्टेटमेंट सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आधुनिक भारत की ज़्यादातर लिपियां पिछले सैकड़ों वर्षों में निम्नलिखित में से किस लिपि से उत्पन्न हुई हैं? देवनागरी, तमिल, ब्राह्मी, बांग्ला। तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा, ब्राह्मी। अगले प्रश्न की ओर चलें। अपनी प्रजा के लिए अशोक द्वारा दिए संदेशों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कौन-कौन से कथन सत्य हैं, इनकी व्याख्या कीजिए। विभिन्न अवसरों पर किए जाने वाले अनुष्ठान और कर्मकांड किसी काम के नहीं हैं। उसने कर्मकांड के स्थान पर दूसरी रीतियां बताई। ये रीतियां ये रीतियां हैं अपने दासों नौकरों के साथ अच्छा व्यवहार करना, बड़ों का आदर करना, जीवों पर दया करना और ब्राह्मणों तथा श्रमणों को दान देना। तो ये दोनों ही स्टेटमेंट ये सही हैं, इसलिए सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं।
यहाँ पे सूची फर्स्ट में ग्रामवासी है और सूची सेकंड में नाम है, इनको आपस में मिलाना है। तो देखिए बड़े भूस्वामी क्या कहलाते थे? वेल्लाल कहलाते थे। क्या कहलाते थे? वेल्लाल कहलाते थे। और जो किसान होते थे वो वेल्लार कहलाते थे। यहाँ पे जब मैं वेल्लार बताऊँ तो इसका मतलब क्या हो गया? वेल्लार होते हैं जो गरीब या किसान होते थे या जो भूमिहीन होते थे, और जिनके पास भूमि होती थी उसको हम वेल्लाल कहते थे। अगला हम देखते हैं हल वाले। हल वाले का क्या हो जाएगा? उड़वार जिसको कहा जाता था। और भूमिहीन या मजदूर या दास की अगर हम बात करेंगे तो इसको हम कड़ैसियार या अधिमयी कहते थे। और प्रधान व्यक्ति को ग्राम भोजक भी कहा जाता था। इसलिए सी ऑप्शन सही हो जाएगा, चार तीन दो एक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लगभग 2500 वर्ष पूर्व भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तरी हिस्से के गांवों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कौन से कथन सही हैं? गांवों का प्रधान व्यक्ति ग्राम भोजक कहलाता था। गांव में रहने वाले स्वतंत्र और छोटे किसानों को भूपति कहा जाता था। तो इसका पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, स्वतंत्र और जो है कि छोटे किसानों को भूपति नहीं कहा जाता था, बल्कि इनको भी वेल्लार कह सकते हैं हम। अगले प्रश्न की ओर चलें। संगम साहित्य निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? संस्कृत, तमिल, तेलुगु, कन्नड़। तो इसका सही जवाब हो जाएगा बी ऑप्शन, तमिल से संबंधित है। भरूच बंदरगाह से होने वाले यातायात या आयात या निर्यात के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और कौन से कथन सही है। भरूच बंदरगाह, यहाँ शराब, तांबा, टिन, सीसा, मूंगा, पुखराज, कपड़े, सोने और चांदी के सिक्कों तथा हाथी दांतों का आयात होता था। हिमालय की जड़ी बूटियाँ, कार्नेलियन, सूती कपड़ा, रेशम तथा इत्र यहाँ से निर्यात किए जाते थे। तो स्टेटमेंट नंबर बी यानी कि दूसरा स्टेटमेंट सही है, पहला स्टेटमेंट सही नहीं है। अगले प्रश्न की ओर चलें। विनिमय के साधनों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और कौन सा कथन सही है उसकी पहचान कीजिए। आहत सिक्के सबसे पुराने सिक्के थे जो टिन के बने होते थे। विनिमय के लिए सिक्कों के अलावा वस्तुओं का प्रयोग भी संगम काल में होता था। तो इसका बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आहत सिक्के सबसे पुराने होते थे लेकिन ये टिन के नहीं बने होते थे, टिन के नहीं बने होते थे। अगले प्रश्न की ओर चलें। मथुरा 2500 साल से भी अधिक समय से एक महत्वपूर्ण नगर रहा है। मथुरा यातायात और व्यापार के मुख्य मार्गों पर स्थित था। तो इसके दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं और सही स्पष्टीकरण भी है। अगले प्रश्न की ओर देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन कुषाणों की राजधानी रही है? पाटलिपुत्र, मथुरा, अमरावती, गांधार। तो इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा क्योंकि मथुरा जो है कि इनकी राजधानी भी रही है और इसीलिए मथुरा में जो बौद्ध चित्रकला संबंधित जो मूर्तियां मिलती हैं वो बहुत ही प्रसिद्ध है। इसीलिए मथुरा की चित्रकला एक तरीके से बहुत ही प्रसिद्ध है, यानी मूर्ति कला कहेंगे, चित्रकला नहीं, मूर्ति कला बहुत प्रसिद्ध है। अगले प्रश्न की ओर चलें।
प्राचीन नगरीय शिल्प तथा कपड़ा उत्पादन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और कौन सा कथन सही है उसकी पहचान करनी है। पुरा स्थलों से प्राप्त मिट्टी के बहुत पतले और सुंदर बर्तनों को उत्तरी काले चमकीले पात्र कहा जाता है। ये बर्तन उपमहाद्वीप के केवल पूर्वोत्तर भागों में, केवल पूर्वोत्तर भागों से ही प्राप्त हुए हैं। उत्तर में वाराणसी, दक्षिण में मदुरै कपड़ा उत्पादन के प्रसिद्ध केंद्र हैं। तो सेकंड स्टेटमेंट सही है लेकिन पहला गलत है, इसलिए बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। प्राचीन नगरों में श्रेणियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा कथन सही है। श्रेणी संयुक्त रूप से शिल्पकारों और व्यापारियों का एक संघ होता था। ये श्रेणियां बैंकों के रूप में भी कार्य करती थी जहां लोग पैसे जमा रखते थे। तो दूसरा स्टेटमेंट तो सही है, लेकिन संयुक्त रूप से शिल्पकारों और व्यापारियों का एक संघ होता था तो संयुक्त रूप से नहीं होता था ये। अगले प्रश्न की ओर देखें। अरिकामेडु नामक प्राचीन पत्तन, पत्तन मतलब बंदरगाह होता है, किस राज्य में स्थित है? तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, पुदुचेरी, कर्नाटक। तो सी स्टेटमेंट सही हो जाएगा, पुदुचेरी। अगले प्रश्न की ओर देखें। प्रारंभ में तमिल भाषा के लिए निम्नलिखित में से कौन सी लिपि का प्रयोग किया जाता था? ब्राह्मी, यूनानी, संस्कृत, मलयालम। तो देखिए सभी भाषाओं का मूल अगर हम देखें तो ब्राह्मी भाषा ही रही है, इसलिए यहाँ पे तमिल भाषा के लिए भी ब्राह्मी ऑप्शन सही हो जाएगा, ए ऑप्शन। अगले प्रश्न की ओर देखें। दक्षिण भारत में स्थित अरिकामेडु का रोमन नाम निम्नलिखित में से कौन सा था? इसका सही जवाब हो जाएगा पोडुका, जो कि कहाँ पे स्थित है? पुदुचेरी में। अगले प्रश्न की ओर चलें। निम्नलिखित में से कौन से मतलब कौन भारत में आए विदेशी आक्रमणकारियों का सही क्रम है? सबसे पहले कौन आता है? तो हिंद यवन आएंगे, फिर शक आएंगे, फिर हिंद पार्थियन आएंगे और फिर लास्ट में कुषाण आएंगे। तो सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा आपका। क्वेश्चन नंबर लास्ट चलते हैं हम इस स्लाइड का। संगमकालीन व्यापार के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? दक्षिण भारत सोना, मसाले, खासतौर पर काली मिर्च तथा कीमती पत्थरों के लिए प्रसिद्ध था। काली मिर्च की रोमन साम्राज्य में इतनी मांग थी कि वे इसे काले सोने के नाम से बुलाते थे। व्यापारी इन सामानों को ले जाने के लिए केवल समुद्री मार्गों का प्रयोग करते थे और दक्षिण भारत से रोम से व्यापार के प्रमाण स्वरूप अनेक रोमन सोने के सिक्के मिले हैं। तो सी स्टेटमेंट गलत हो जाएगा क्योंकि केवल समुद्री मार्ग ही नहीं, स्थलीय मार्ग का भी प्रयोग किया जाता था। काबुल कांधार होते हुए जो है कि जो आज का मध्य एशिया वाला देश है, तान वाला देश जहाँ किर्गिस्तान, कजाकिस्तान है, यहाँ से होते हुए जो है कि ईरान से होते हुए आगे तक व्यापार होता था, यानी स्थल मार्ग का भी प्रयोग किया जाता था। इसलिए सी ऑप्शन यहाँ पे गलत माना जाएगा, अर्थात ये स्टेटमेंट गलत है। तो ये थे आपके टॉप 25 MCQs और इससे रिलेटेड पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। चलिए मिलते हैं हम आपको इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।